आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज के इस वीडियो में मैं आपको पीसी या लैपटॉप से Microsoft Visual C plus plus remove, delete या Uninstall कैसे करते हैं, मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। पीसी या लैपटॉप से Microsoft Visual C plus plus remove, delete या Uninstall करने के लिए सबसे पहले आप सर्च बार में टाइप कीजिए कंट्रोल पैनल। उसके बाद कंट्रोल पैनल पे क्लिक कीजिए। कंट्रोल पैनल पे क्लिक करने के बाद आपके पीसी या लैपटॉप में कंट्रोल पैनल ओपन हो जाएगा। कंट्रोल पैनल ओपन होने के बाद प्रोग्राम पे क्लिक कीजिए। प्रोग्राम पे क्लिक करने के बाद प्रोग्राम एंड फीचर पे क्लिक कीजिए। प्रोग्राम एंड फीचर पे क्लिक करने के बाद Microsoft Visual C plus plus पे क्लिक करके Uninstall पे क्लिक कीजिए। Uninstall पे क्लिक करने के बाद परमिशन में यस पे क्लिक कीजिए। यस पे क्लिक करने के बाद Uninstall पे क्लिक कीजिए। Uninstall पे क्लिक करने के बाद आपके पीसी या लैपटॉप से Microsoft Visual C plus plus remove, delete या Uninstall हो जाएगा। उसके बाद क्लोज पे क्लिक कीजिए। क्लोज पे क्लिक करने के बाद पेज को कट कीजिए। पेज को कट करने के बाद इसी तरह से आप विंडोज़ 10 या विंडोज़ 11 के लैपटॉप, डेस्कटॉप या पीसी से Microsoft Visual C plus plus remove, delete या Uninstall कर सकते हो।